अस्सलाम friends, welcome to cut it short. अच्छा जी, आज हमारी है video MGT111Lecture01 पर। I know मैंने सारे स्किप करके लेक्चर 4 अपलोड कर दिया था, अच्छा जिसका टाइम मिला वो कर दिया। I am really sorry for that, आप लोगों को काफ़ी लंबा वेट करना पड़ा। और अगर अभी एमजीटी के अलावा किसी और लेक्चर, किसी और कोर्स की वीडियो अपलोड होती तो I am sure कि एमजीटी वाले मेरा गला दबा देते, because they are requesting from a long period. अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है और इसका क्या मतलब है। इन शॉर्टर टर्म्स में आपको बताऊं तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में वो चीज़ें आती हैं जो लोगों को सर्व करना होता है, not by like N G Os, लेकिन हाँ जो आपके गवर्नमेंट के uh, जगह आती हैं, जो गवर्नमेंट uh, कह करती है, सपोर्ट करती है, या जो गवर्नमेंट ड्यूटीज़ परफॉर्म कर रही होती है हमारे लिए, हमारी uh, आम लोगों के लिए, that is under public administration. अब हम इसकी लिटरल मीनिंग्स देख लेते हैं। The word administration has been derived from Latin words ad, जिसका मतलब होता है टू, एंड मिनिस्ट्रेट, जिसका मतलब होता है सर्व, और पब्लिक का मतलब होता है पीपल और सिटीजन। तो ऑन the whole इसका क्या मतलब हुआ? टू सर्व द पीपल और सिटीजन्स। ठीक हो गया। Thus the word administration means to execute the policy of government to serve public. इसमें जितनी भी ऐसे मामला जो लोगों को सर्व करने के लिए गवर्नमेंट चलाती है, that is under the public administration word. Management क्या होता है जी? Management is also defined as cooperative human endeavour to achieve given goals. Traditionally, management is also defined as management is equals to POST CORB, which stands for planning, organization, staffing, directing, coordinating, reporting, budgeting. Management क्या होती है? मैनेजमेंट जो है वो बेसिकली कहीं की भी मैनेजमेंट हो सकती है, मुल्क की मैनेजमेंट, किसी ऑर्गेनाइजेशन की मैनेजमेंट, स्कूल की मैनेजमेंट, कॉलेज की मैनेजमेंट, हर जगह पे एक मैनेजमेंट का नाम आपको सुनने को मिलता है। What is management? Management के लोग क्या करते हैं कि वो लोग प्लान्स बनाते हैं कि उन्हें कैसे एग्जीक्यूट करना है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में लोगों को कैसे अपॉइंट करना है, उन्हें कैसे डायरेक्शन बतानी है, उनका आपस में कोऑर्डिनेशन कैसे बनाना है, उनकी रिपोर्टिंग, बजटिंग कैसे करनी है, ये सारी चीज़ें उस मैनेजमेंट के अंडर आती है। ठीक है जी, तो ये कहीं की भी मैनेजमेंट हो उसके अंडर यही चीज़ें आती हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है that is जो है वो काफ़ी लंबे अरसे से इसका मामला चले आ रहा है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को एज अ सब्जेक्ट इन्होंने अभी रिसेंटली पढ़ाना स्टार्ट किया है। अभी मुझे वीडियो रिकॉर्ड करते हुए रियलाइज़ हो रहा है कि मेरे नोट्स नहीं हैं, <laughs> पर चलें हम अब मसला समझाने का है तो चलें, खैर अभी हम वीडियो स्टार्ट नहीं कर सकते दोबारा से। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो काफ़ी पुराने वक्तों से चले आ रहा है। ज़ाहिर है जब कह, कहेंगे कि जब काफ़िले चला करते थे और उनकी मैनेजमेंट और वॉर्स के दौरान मैनेजमेंट और मतलब तब से ये मामलात चले आ रहे हैं, जिसके सामने हमारे पास एग्जांपल है इजिप्शियन पैरामिड्स की। ज़ाहिर है इजिप्शियन पैरामिड्स जो है जो 1491 में बने हैं, it's important for MCQs, keep that thing in mind.
कि ये जो बने हैं ये बग़ैर एडमिनिस्ट्रेशन के या ये बग़ैर मैनेजमेंट के तो नहीं बने ना। ज़ाहिर है उन लोगों को बुलाना, नक्शे बनवाना, उनसे काम करवाना, उनका आपस में कोऑर्डिनेशन, उनका खाना पीना, उनका रहना सहना, सारी चीज़ों को मैनेज करना, एडमिनिस्ट्रेशन करना, तो ये चीज़ें तब से चली आ रही हैं। It's not a new thing. Mohenjodaro और हड़प्पा की भी एग्जांपल दी गई है कि वो अगर हमने जब उनको निकाला और देखा तो पता चला कि वहाँ पर भी कितनी ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेशन होती थी। दोनों सिटीज़ इतनी वेल प्लान्ड थी, वहाँ पर रोड्स थी, वहाँ पे वेल्स थे, बाकी चीज़ें थी, और सिटी वॉज परफेक्टली प्लान्ड। तो इसलिए हमें ये पता चलता है कि जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का काम है ये बहुत पहले से चला आ रहा है, लेकिन इसको फॉर्मल एजुकेशन की तरह स्टार्ट किया है आफ्टर वर्ल्ड वॉर वन। ये भी पूछा जा सकता है कि कब से स्टार्ट हुआ है, तो it's started after World War One. दो पॉइंट्स, तीन चार पॉइंट्स बता चुकी हूँ मैं आपको। एक तो आपको डेफिनेशन याद रखनी है, ये मीनिंग के जितने भी मीनिंग्स हैं जो एडमिनिस्ट्रेशन और पब्लिक के ये सारे, और मैनेजमेंट स्टैंड्स फॉर what, ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा इजिप्शियन पिरामिड की डेट आपको पता होनी चाहिए, एंड कि फॉर्मल एजुकेशन के तौर पर कब स्टार्ट किया गया है जी, वर्ल्ड वॉर वन 1914 के बाद यूएसए और फिर यूरोप में इसको लाया गया एज अ प्रॉपर सब्जेक्ट। फिर एक क्वेश्चन आता है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को एज अ सब्जेक्ट क्यों पढ़ाया जाता है, इसको इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी जाती है। It is a very important subject क्योंकि इसमें पहला पॉइंट ये है कि expanding welfare role of the government. Government के जो है वो एक तो काम, बहुत सारे काम होते हैं गवर्नमेंट के, सिर्फ लोगों की फल बला फलाह बहबूद उनका मकसद नहीं होता, और बहुत ज़्यादा काम होते हैं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से ये लोग लोगों के वेलफेयर की तरफ ज़रा ज़्यादा ध्यान देते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन चीज़ों में चेंजेस आते रहते हैं, लेकिन अगर कोई पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की साइड का बंदा होगा तो he will definitely concentrate on the welfare roles. Emergence of private sector and regulatory role of government. Private sector वजूद में आएंगे और गवर्नमेंट का जो रेगुलेटरी रोल है, जो उनको सुपरवाइज़ करने का रोल है, वो परफॉर्म किया जाएगा, बजाय ये कि गवर्नमेंट अपने जो है वो इदारे बनाए, क्योंकि गवर्नमेंट की बजटिंग कम होती है तो उनके इदारे इतने वेल मैनेज नहीं होते, इसलिए प्राइवेट सेक्टर्स को बढ़ावा दिया जाए और गवर्नमेंट का काम हो उनको लुक आफ्टर करना। The need for increased efficiency in the organization, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो बेहतर एफिशिएंसी से काम करेंगी, ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करेंगी अगर वहाँ पर लोगों को पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की नो how होगी। साइंस और टेक्नोलॉजी की तरफ भी ज़्यादा ध्यान दिया जाता है ताकि लोगों को अच्छा लाइफस्टाइल प्रोवाइड किया जाए जा सके, इसलिए साइंस और टेक्नोलॉजी की तरफ भी ध्यान दिया जाता है। Better management of public matters through training in USA. लोगों के जितने भी मामलात हैं उनकी अच्छी तरह से मैनेजमेंट की जा सकती है थ्रू ट्रेनिंग इन यूएसए।
ठीक है? That was not basically a point we can say लेकिन अगर आपसे इम्पोर्टेंस पूछी जाए इस सब्जेक्ट की या इस, ये पूछा जाए कि इसको क्यों एज अ सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है तो इसलिए पढ़ाया जाता है कि लोगों को गवर्नमेंट को अपने वेलफेयर रोल्स का पता चले, उनको एक्सपैंड किया जा सके, गवर्नमेंट जो है वो रेगुलेटरी रोल परफॉर्म कर सके और एफिशिएंसी ऑर्गेनाइजेशंस में बढ़ सके और साइंस और टेक्नोलॉजी की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया जा सके। अच्छा जी, उसके बाद आती है हमारे पास definition of public administration. Now we will look at uh, sorry now we will look at various definition of public administration to better comprehend the concept. हमने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का कॉन्सेप्ट uh, ऊपर ले लिया है, ठीक है। बेसिकली जो मेन उसकी डेफिने जो उसके वर्ड्स का लिटरल मीनिंग है वो हमें समझ आ गया है। यहाँ पे उन्होंने आपको डिफरेंट uh, जो है वो डेफिनेशंस बताई हैं, आपको जो इनमें से ठीक एक लगे आप वो याद कर लें। Public administration is the action part of government, ये गवर्नमेंट का करने का काम है। The means by which the purpose and goal of government are realised, जिसमें गवर्नमेंट को अपने काम का, अपने रोल का अंदाज़ा होता है और ये रोल क्या होता है लोगों की बेहतरी के लिए, ठीक है। जो आपको बेहतर लगे, जो आपको कोई गूगल से मिल जाए, ये नोट्स मेरे नहीं हैं लेकिन अगर होते तो मैं आपको अपनी डेफिनेशन दे देती। वो थोड़े एडिटिंग वाले नोट्स I guess गायब हो गए हैं, तो वो मैं आपको मेल्स पे प्रोवाइड कर दूँगी इफ़ you want that. अच्छा जी, इंस्टीट्यूशंस ऑफ स्टेट। एक स्टेट में ये तीन इंस्टीट्यूशंस होते हैं जिसमें आता है लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट। लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट क्या होता है जिसमें नेशनल और आपकी प्रोविंशियल असम्बलीज आती हैं, ठीक है। यहाँ पर लॉज बनते हैं ऑर्गेनाइजेशन के। फिर आती है judiciary. Judiciary is court, supreme court, provincial court, फला फला कोर्ट, काफ़ी सारी टाइप्स होती हैं। इनका काम होता है लॉ को इंटरप्रेट कराना, मतलब अगर कोई नहीं लॉ फॉलो कर रहा उसको जुर्माना करना, अमल में लाना, कानून को अमल में लाना हम कह सकते हैं। और एग्जैक्टिव क्या होता है जी, इम्प्लीमेंट्स लॉ। एग्जैक्टिव में हमारे पास आते हैं नेशनल और प्रोविंशियल्स। इनका काम होता है कि ये इम्प्लीमेंट करें लॉ को। फ़र्क है दोनों के इम्प्लीमेंटेशन में, जुडिशरी के और एग्जैक्टिव के। एग्जैक्टिव लोअर लेवल पर इम्प्लीमेंट करता है, मतलब उसमें पुलिस डिपार्टमेंट्स, आपके इस तरह के इदारे जो आपके डॉल्फिन फोर्स हो गई, आपकी ट्रैफिक पुलिस हो गई, ये सारे जो है ना that is your executives. इनका काम क्या होता है कि ये लोअर लेवल पर लॉ को इम्प्लीमेंट करते हैं और अगर जैसे कि चालान हो गया या कोई इस टाइप की चीज़ हो गई तो उसको जुडिशरी पे पास किया जाता है, जहाँ पर इंटरप्रेट करते हैं कि अच्छा अब ये अगर लॉ ब्रेक हुआ है या ये गलती हुई है तो इस पर अब हमें कि क्या लॉ लगाना है और किस तरह की सज़ा देनी है और कितनी छूट देनी है, that is their interpretation of law. और बन के आते हैं जी लेजिस्लेचर से लॉज। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि पुलिस वगैरह जो है ये किस डिपार्टमेंट के अंडर आती है, तो ये एग्जैक्टिव के अंडर आती है।
गवर्नमेंट क्या होता है जी? गवर्नमेंट होता है कि आपने प्रोसेस ऑफ गवर्निंग करना है। बेसिकली गवर्नमेंट के पास पावर होती है जो उनको एक प्रॉपर लॉ के अकॉर्डिंग मिली होती है। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट कोई भी ज़्यादती कर सकती है, ठीक है। तो ये एक लॉ बनता है थ्रू द लेजिस्लेचर, जो असम्बलीज़ में आ, हम कह सकते हैं कि ज़्यादा लोगों की मेजॉरिटी के वो एक आ, कह सकते हैं कि इत्तेफाक राय से बनता है और फिर उसको जो है वो गवर्नमेंट प्रोसेस में लाती है। वो बड़ी लिमिट्स के अंदर एक पावर होती है जिसको लोगों की बेहतरी के लिए ऑर्गेनाइजेशन, सोसाइटीज़ और लोगों की बेहतरी के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। आर्टिकल 90 टू 99 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का वो देता है rules of business, rules of business 1973 provides. मतलब इन्होंने थोड़ा सा आपको यहाँ पर इस पैरा में बताया हुआ है कि आपके जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से लॉज हैं जो कि लोगों की बेहतरी के लिए हैं। फिर आता है democracy. When we talk of state and government, it is important to mention that word from the government of Pakistan has. Pakistan is a parliamentary de- uh, democracy. The word democracy is a Greek word where demos means people and kratos means authority. ठीक है, डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी ये होती है कि बेसिकली लोगों को अथॉरिटी मिलती है। डेमोक्रेटिक स्टेट में मतलब जब हम कहते हैं तो हम रहते हैं तो इसका ये मतलब होता है कि यहाँ पर हमें अपनी इजहार राय का, अपनी इंडिविजुअलिटी का, इक्वालिटी के, बेसिकली इंसानों को उनकी अथॉरिटीज़ और उनके राइट मिलते हैं। वैल्यूज़ ऑफ डेमोक्रेसी में हमारे पास आता है इंडिविजुअलिज्म। इंडिविजुअलिज्म इज़ लाइक कि हर इंसान की अपनी एक पहचान, अपनी एक शनाख्त, अपनी एक इज़्ज़त, अपनी एक इम्पोर्टेंस है। और वो ऐसा नहीं है कि वो उसको सिर्फ जो है वो आप पॉलिटिकल सिस्टम के ज़रिए या गवर्नमेंट के सिस्टम के ज़रिए या किसी नेपोटिज़म के ज़रिए आप उसको मुहैया करेंगे। नहीं, हर इंसान अपनी एक इज़्ज़त, अपना एक वक़ार रखता है। इक्वालिटी इज़ के हर इंसान बराबर है and liberty is to speak, liberty is to do whatever they want, liberty is to worship whomever they want. ठीक है, whatever religion to they belong, that is liberty. Concepts ये वही हैं जो आपको, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपके नीचे इनको कॉन्सेप्ट्स में बना दिया गया है। और यहाँ पर हमारा हो गया है लेक्चर ख़त्म। I hope I made it all clear. Any questions है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफ़िज़।